नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आपके साथ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बनने वाला गाजर का हलवा बहुत ही अलग तरीके से और फटाफट से हम इसको कैसे बना सकते हैं वो रेसिपी शेयर करने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले एक किलो लाल गाजर लिया है और उसको अच्छे से कद्दूकस करके रख लिया है। दोस्तों, ये जो हलवा है ये बहुत आसानी से बन जाएगा और एकदम से ट्रेडिशनल स्टाइल में हम इसको बनाएँगे और बहुत ही फटाफट बन जाएगा। आपको इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। आप एल्यूमिनियम की, लोहे की या नॉन स्टिक कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं। इसमें हमने डाला है दो बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी का जो टेस्ट होता है ना दोस्तों, वो बहुत ही अच्छा आता है हलवे में। तो हलवे, वो जो घी है उसको थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। और ये देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैंने गाजर ऑलरेडी कद्दूकस करके रखी हुई है। और गाइस, ये मैंने जो गाजर है उसे मतलब छील के और मिक्सी में पीस लिया है। कद्दूकस करेंगे तभी भी बिल्कुल ऐसा ही टेक्सचर आएगा और मिक्सी में पीसेंगे तो भी ऐसा ही टेक्सचर आएगा। तो आपको जो इजी लगे आप वो कर सकते हो, आप कद्दूकस भी कर सकते हो, आप मिक्सी में भी इसको ग्राइंड कर सकते हो। तो मैंने इसको मिक्सी में एकदम से पीस लिया है और क्योंकि मेरे घर पे ऐसे दाने दाने आते हैं तो नहीं खाते हैं, उनको एकदम से फाइन पेस्ट वाला हलवा ज़्यादा पसंद आता है। तो ये वाला हलवा भी बहुत अच्छा बनेगा। तो इसे दो मिनट तक हम अच्छे से पका लेंगे। और ये देखिए, मैंने इसको दो मिनट तक अच्छे से पका लिया है, घी अच्छे से मिक्स हो गया है। और इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे मलाई वाला दूध। मैंने कम से कम दो बड़े कप मलाई वाला दूध इसमें डाल दिया है और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। दो से तीन मिनट घी में पकाने के बाद इसमें ऐड कर देना है दूध। आप चाहें तो इसमें साथ में मावा भी ऐड कर सकते हैं, बट दूध मेरे पास अवेलेबल था इसलिए मैंने ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे इसको और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम ये देखिए, आप देख सकते हो ये एकदम से लिक्विड कंसिस्टेंसी में आ गया है। और अब हम इसे कवर करके कम से कम पाँच से सात मिनट तक अच्छे से पकाएँगे। तो ये देखिए, मैंने इस पर ढक्कन लगा दिया है और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हमें इसको पकाना है। पाँच से सात मिनट में आप देखिएगा दोस्तों, ये थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। ये देखिए, दो से तीन मिनट हम इसको हाई फ्लेम पे पकाएँगे। अब हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और साथ में डाल देंगे इसमें चीनी, क्योंकि जैसे ही दूध थोड़ा सा थिक हो जाता है, हमारा बैटर थिक हो जाता है, तो हम इसमें चीनी डाल देंगे, क्योंकि चीनी भी अपना पानी छोड़ती है। तो थोड़ा बैटर थिक होने के बाद ही आप इसमें चीनी ऐड करें और अच्छे से मिला लें ताकि चीनी इसमें डिज़ोल्व हो जाए। तो एक किलो गाजर के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी चीनी ली है। चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से इसको मिला लेंगे।
और फिर से ढक्कन लगा के दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे पकने देंगे। और आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो चुके हैं और हमारा जो हलवा है वो थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। लेकिन अभी भी इसमें पानी है, आप देख सकते हैं अभी भी इसमें बबल्स आ रहे हैं। तो इसे फिर से दो मिनट के लिए पकाएँगे बिल्कुल हाई फ्लेम पे। तो अब भी देखिए गाइस, अब भी इसमें से बबल्स नहीं आ रहे हैं, बहुत ही कम बबल्स रह गए हैं। तो अभी इसे खुली गैस पे यानी कि बिना ढक्कन लगाए हुए हम दो मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ध्यान रखना है बैटर जब गाढ़ा हो जाए एकदम से तभी आपको गैस का फ्लेम बंद करना है। अगर इसमें ज़रा सा भी पानी रहेगा तो ये हलवा जो है वो ख़राब हो जाएगा। आप इसे ओनली गरम-गरम ही खा पाओगे, ज़्यादा टाइम तक ये हलवा नहीं चलेगा। तो ध्यान रखना है कि इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, यानी कि जो हमने दूध डाला था कुछ भी लिक्विड नहीं रहना चाहिए। तो अभी हलवा गाइस बिल्कुल रेडी है और मैं इसे सर्व कर देती हूँ। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा यम्मी लग रहा है गाइस। आप चाहें तो इसमें कुछ भी ड्राई फ्रूट्स अंदर डाल सकते हैं, बट मुझे ये प्लेन बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैंने इसको प्लेन बनाया है। ऊपर से मुझे काजू थोड़े से इसमें मैंने डाल दिए हैं ओनली फॉर डेकोरेशन के लिए। तो गाइज़ उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। टोटल पंद्रह मिनट में आपका हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए मिलेंगे नई वीडियो में।